Jyotish Aur Jeevan में आपका स्वागत है। श्री गुरु चरणों में नमन कर श्री गणेश की वंदना करता हूँ। लगभग एक हज़ार वर्ष की जो दास्ता हमारे देश ने भोगी, उसके परिणाम स्वरूप जो ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में जो प्रगति हमारे मनीषियों ने, ऋषियों ने की, वो अब तक वैसी की वैसी हम तक नहीं आ पाई। बहुत कुछ नष्ट हो गया उस दास्ता के उसमें, बहुत कुछ नष्ट कर दिया गया, हो गया। फिर भी हमें कृतज्ञ होना चाहिए हमारे पूर्वजों का कि उन्होंने बहुत कुछ हमारे लिए संभाल के रखा और वो हम तक अभी भी पहुंच पाया। लेकिन हमारी उदासीनता के कारण जो उपलब्ध है हमारा उस पर भी ध्यान नहीं है, उसके प्रति भी हम जागरूक नहीं हैं। उसका परिणाम ये है कि कई क्षेत्रों में, लगभग सभी क्षेत्रों में, चाहे वो ज्योतिष का क्षेत्र हो, चाहे वास्तु का क्षेत्र हो, चाहे साधना का क्षेत्र हो, तंत्र मंत्र आदि का क्षेत्र हो, इन सभी क्षेत्रों में कई शंकाएं और कई तरह की भ्रांतियां जनमानस में प्रचलित हैं। और हम प्रयास यदि करें तो कई जगह ऐसी समस्या आती कि उनका निराकरण नहीं हो पाता। परिणाम यह होता है कि जो भ्रांतियां हैं व्यक्ति उन्हीं पर अमल कर लेता है सही मानते हुए, और यदि समय ठीक हुआ, किस्मत सही हुई और सही हो गया तो ठीक, और नहीं हुआ तो फिर वो शास्त्र और हमारा ज्ञान विज्ञान ये बदनाम होता है। तो आज कुछ ऐसे ही सूत्रों के बारे में मैं ऐसी भ्रांतियां जो जनमानस में प्रचलित हैं और प्रायः उनका काम पड़ता रहता है, उन पे थोड़ा चर्चा करना चाहता हूँ। वो एक बात वास्तुशास्त्र से संबंधित है। आपने सुना होगा, मकान और प्लाट की बात आती है तो दो बातें, एक तो नहारमुखी और एक गौमुखी, ये दो शब्द आपने जरूर सुने होंगे और इन पर अमल करते भी देखा होगा। गौमुखी अर्थात आगे से सकड़ा हो और पीछे से चौड़ा हो, वो गौमुखी कहते हैं, और आगे से चौड़ा हो और पीछे से सकड़ा हो, इसको नहारमुखी कहते हैं। और जनमानस में धारणा यह प्रचलित है कि गौमुखी प्लाट निवास के लिए, रहने के लिए, घर के लिए, आवास के लिए बहुत अच्छा रहता है, और नहारमुखी प्लाट व्यवसाय के लिए, उसमें कोई भी व्यापारिक दुकान आदि बनाई जाए वो बहुत अच्छा रहता है।
मैंने अभी एक बात कही कि समय ठीक हो, किस्मत अच्छी हो तो सही हो जाए और ना हो तो ना हो जाए। ये बातें, दोनों बातें, ये सही भी है और गलत भी, इसके शुभ परिणाम भी मिलते हैं और अशुभ भी। वो कैसे होता है थोड़ा इसको समझते हैं। इसके पीछे कारण ये है कि जो वास्तुशास्त्र का मूल सूत्र है उसका यदि पालन हो गया उसमें तो निश्चित रूप से शुभ परिणाम मिलेंगे, और वास्तुशास्त्र का जो मूल सूत्र है उसका पालन नहीं हुआ तो दुष्परिणाम मिलेंगे। अब कैसे पालन होता है कैसे नहीं होता थोड़ा समझते हैं इस चीज़ को। बात नारमुखी की और गौमुखी नहीं है, वो नारमुखी और गौमुखी बन किस परिस्थिति में रहा है यह महत्वपूर्ण है। अब मैं थोड़ा आपको उदाहरण से समझाता हूं, आप बहुत समझने का प्रयास कीजिए, बहुत आसान सी बात है। एक मिनट के लिए हम कल्पना करते हैं एक उत्तरमुखी प्लाट है और उसकी उत्तर की जो भुजा है वो 50 फीट की, नैऋत्य कोण नब्बे डिग्री का है, और जो दक्षिण की भुजा है वो है 45 फीट की। उत्तरी भुजा 50 फीट, दक्षिणी भुजा 45 फीट। इसका अर्थ सीधा सा ये हुआ कि जो पूर्वी ईशान है वो बढ़ गया। उत्तरमुखी प्लाट है तो निश्चित रूप से ये नारमुखी प्लाट कहाएगा। लेकिन इस पे आप, आप चाहे व्यापारिक संस्थान का आप दुकान आदि बनाएं या फिर आप इस पे आवास बनाएं, कुछ भी बनाएं, वो निश्चित रूप से शुभ फलदायी रहेगा। क्यों? क्योंकि ईशान बढ़ गया है इसमें। इसके विपरीत सोचते हैं, उत्तरमुखी प्लाट है और उत्तरी भुजा उसकी 45 फीट है और दक्षिणी भुजा उसकी 50 फीट है, नैऋत्य कोण 90 डिग्री का। ऐसी स्थिति में ईशान कोण कट जाएगा। वैसे कहने को तो एक गौमुखी प्लाट माना जाएगा और उत्तर उत्तरमुखी प्लाट को तो शुभ माना जाता ही है। उत्तरमुखी है, निश्चित रूप से उत्तर दिशा भी मान लीजिए उसकी फ्री हुई, पूरब का कोना भी अगर खाली हुआ तो फिर तो बहुत बढ़िया हो गया। लेकिन पूरब पूर्वी ईशान कटने के कारण ये प्लाट शुभ फलदायी नहीं रहेगा। फिर चाहे इसमें आवास बनाया जाए या फिर उसमें व्यापारिक दुकान आदि बनाई जाए, दोनों ही दृष्टियों से वो हानिकारक रहेगा। ईशान कटने के कारण हम उसमें आवास बनाते हैं तो उसमें किसी भी तरह से प्रगति नहीं होगी। तीन पीढ़ी के बाद तो वंश वृद्धि रुक जाएगी। व्यापार का यदि दुकान आदि बनाते हैं, आर्थिक उन्नति नहीं होगी, हर दृष्टि से वो नुकसानदायक रहेगा, उत्तरमुखी होते हुए भी, गौमुखी होते हुए भी। अब दूसरा पूर्वमुखी प्लाट, और पूरब की उसकी भुजा 50 फीट है और पश्चिम की भुजा 45 फीट है।
<coughs> सॉरी, नैऋत्य कोण 90 डिग्री का, तो ऐसी स्थिति में उसका उत्तरी ईशान बढ़ जाएगा। अब यह नारमुखी प्लाट है वैसे तो, क्योंकि आगे से चौड़ा है, पूर्वमुखी है, आगे चौड़ा 50 फीट, पीछे पीछे 45 फीट। अब इसको नारमुखी होते इसके आप चाहे इसको आप व्यावसायिक रूप में प्रयोग में लें या इसको आप रेजिडेंस बनाएं, आवास बनाएं, दोनों ही दृष्टियों से शुभ फलदायी रहेगा। इसके विपरीत यदि पूर्वमुखी प्लाट है, बहुत अच्छा प्लाट माना जाएगा, लेकिन उसकी पूर्वी भुजा 45 फीट की है और पश्चिमी भुजा 50 फीट की है, ऐसी दृष्टि में होने को तो ये गौमुखी प्लाट हुआ और पूर्वमुखी प्लाट हुआ, जानकारी यदि नहीं है तो इसको बहुत शुभ मान के खरीदा, उस पर कुछ भी बनाया, वो शुभ फलदायी नहीं रहेगा, क्योंकि उत्तरी ईशान कटा हुआ है। गौमुखी और नारमुखी प्लाट यदि हम खरीदते हैं, देखते हैं, तो उसमें ईशान बढ़ने के कारण यदि वो गौमुखी नारमुखी बन रहा है तो शुभ फलदायी होगा, और ईशान कटने के कारण यदि गौमुखी और नारमुखी बन रहा है तो नुकसानदायक रहेगा। फिर उसको हम आवास के रूप में काम में लें या व्यापारिक दुकान आदि बनाएं, कुछ भी। मूल बात यही है, मूल सूत्र यह है कि ईशान किसी भी कीमत पर कटना नहीं चाहिए, उसका बड़ा होना शुभ फल देता है और उसका कटा होना नुकसान देता है। ऐसे ही एक सूत्र और है जो प्रचलन में है, जो बोलते हैं, और उस सूत्र के आधार पर कई बार व्यक्ति अपना निर्माण मकान में परिवर्तन करा लेते हैं। समय यदि ठीक हुआ, किस्मत अच्छी हुई तो ये सही भी हो सकता है, और यदि समय ठीक नहीं हुआ तो ये विपरीत भी हो सकता है। अब समझते हैं इसको कैसे। बातचीत में आपने सुना होगा, लोग बाग एक बात बोलते हैं कि मकान का पिछवाड़ा ऊंचा होना चाहिए। मकान का पिछवाड़ा यदि ऊंचा हो तो प्रगति कारक रहता, शुभ फलदायी होता है। लेकिन इसके साथ एक बात और है, वो यदि जुड़ी है, उसका भी ध्यान रखा है और उसके साथ ये बात अगर है तो शुभ फलदायी, और उसके विपरीत है तो नुकसानदायक। कैसे? मकान का पिछवाड़ा ऊंचा होना चाहिए, लेकिन इससे पहले एक बात और बोलते हैं हमारे पुराने बुजुर्ग कि मकान या तो उत्तरमुखी होना चाहिए या पूर्वमुखी होना चाहिए। यदि मकान उत्तरमुखी है और आपने पिछवाड़ा ऊंचा किया तो दक्षिण दिशा ऊंची हो गई। निश्चित रूप से दक्षिण दिशा का ऊंचा होना शुभ फलदायी होगा और उसमें सारी स्थितियां वास्तु के अनुरूप हैं। केवल इससे ही काम नहीं चलेगा। केवल बात में या मकान के पिछवाड़े के ऊंचा और नीचा होने की बात है। ईशान कोण में मान लीजिए किसी भी तरह की समस्या है, जैसे लेट बात है, वहाँ पर रसोई है, वहाँ पर सीढ़ी वगैरह है, तो वो तो नुकसान नुकसानदायक रहेगा। मकान का केवल पिछवाड़ा ऊंचा की बात नहीं, बात हो रही केवल मकान के पिछवाड़े के ऊंचा या नीचा होने की।
वास्तुशास्त्र का मूल सिद्धांत यह है कि उत्तर दिशा और पूर्व दिशा दो दिशाएं ऐसी हैं जिनमें वजन नहीं होना चाहिए अधिक, जो ऊंचा नहीं होना चाहिए निर्माण जिनमें, जिनका नीचा होना चाहिए, और दक्षिण और पश्चिम ये ऊंचा होना चाहिए। अगर मकान उत्तरमुखी है और फिर पिछवाड़ा ऊंचा किया, दक्षिण ऊंचा हो जाएगा। अगर मकान पूर्वमुखी है, पिछवाड़ा ऊंचा किया, पश्चिम ऊंचा हो जाएगा। ये दोनों बातें निश्चित रूप से शुभ फलदायी रहेगी। अगर मान लीजिए मकान हमारा पश्चिममुखी है और फिर पिछवाड़ा पिछवाड़ा ऊंचा किया तो पूरब ऊंचा हो जाएगा। पूरब ऊंचा होने के कारण पूरब दिशा डिस्टर्ब हो जाएगी, एक तरह से दुष्प्रभाव में आ जाएगी, और पूर्व दिशा होती पितृ दिशा। ऐसे मकान में आप थोड़ा सा आप देखिए घूम फिर के, आपको कोई ऐसा मकान नजर आए और फिर आप देखिए उसके प्रभाव देखिए, मालूम कीजिए, एक बात पाएंगे आप, पश्चिम मुखी मकान है और पिछवाड़ा ऊंचा कर दिया तो इसका मतलब पूरब दिशा ऊंची हो गई। ऐसे मकान के अंदर रहने वाले पुरुष सदस्य परेशान रहेंगे। दक्षिण मुखी मकान है और मकान का पिछवाड़ा ऊंचा कर दिया, अर्थात उत्तर दिशा ऊंची हो जाएगी दक्षिण दिशा से। उत्तर दिशा मातृ दिशा होती है, उसके ऊंचे होने के कारण ऐसे मकान की जो उसमें रहने वाली जो महिला सदस्य हैं वो परेशान रहेंगी, वो सुखी नहीं हो सकती। तो मकान का पिछवाड़ा या ऊंचा, पिछवाड़ा ऊंचा करने से पहले ये अवश्य देख लेना चाहिए कि मकान है कौन से मुख का। उत्तरमुखी है तो पिछवाड़ा आंख मीच के ऊंचा कर दीजिए, शुभ फलदायी रहेगा। अगर पूर्वमुखी मकान है, निश्चित रूप से आप पिछवाड़ा मकान का पीछे का भाग ऊंचा निर्माण कर लीजिए, शुभ फलदायी रहेगा। लेकिन अगर आपका मकान का मुख पश्चिम में है, भूल कर भी पीछे का भाग ऊंचा मत करना। यदि मकान का मुख दक्षिणी दक्षिणी मुखी मकान अगर है तो उसका भूल कर भी पिछवाड़ा ऊंचा मत कर लेना, नुकसानदायक रहेगा। आज के इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।